नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आपका मेरे चैनल पर। दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब पहले ही कर लिया होगा और बेल आइकन भी दबा लिया होगा। यदि वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। ये चैनल आप लोगों के लिए। तो पुस्तक समीक्षा कार्यक्रम में लाई हूँ एक नई पुस्तक, इसका नाम है अकेला दौड़ना है मेरी फितरत और इसके रचयिता हैं प्रोफेसर चंद्रभानु आर्य जी। आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं इस पुस्तक के बारे में बात करूंगी। इन्होंने लिखा है कि अकेला दौड़ना है मेरी फितरत, मैं घोड़ा अश्वमेधी यज्ञ का हूँ। पेपर बैक में 2023 में प्रकाशित हुई है। यह दैनंदिनी शैली में है, आत्मनिरीक्षण है इसमें, और यह दूसरा भाग है इसका। पहला मैं आप समीक्षा कर चुकी हूँ पहले भाग की। और मूल्य दो सौ चालीस रुपये, पृष्ठ है दो सौ चौंसठ। न्यामती शिक्षा कल्याण समिति दिल्ली से प्रकाशित हुई है। परिचय चंद्रभानु आर्य जी का। कस्बा सीतापुर, कस्बा सीतापुर, तहसील अलीपुर, कमिश्नरी मुल्तान, पाकिस्तान में जन्मे। भिवानी फरीदाबाद से होते हुए अब दिल्ली निवासी अध्यापक हैं ये, और आजकल न्यामती पत्रिका के संपादक हैं ये। दो दर्जन से अधिक पुस्तकें आ चुकी हैं। निबंध, उपन्यास, लघु कथा, व्यंग, आलेख, कहानी, सिराई की सुगंध भी प्रकाशित हो चुकी है इनकी। अनेक बड़े सम्मान मिल चुके हैं। इन्होंने एमए किया, बीएड किया और बहुत सारे कॉलेजेस में पढ़ाया है। भिवानी कॉलेज में पढ़ाते थे और डायरी शैली में लिखी, मैंने बताया कि पुस्तक का दूसरा भाग है। इसमें शब्द चित्र हैं, जीवन में आने वाले व्यक्तियों का चरित्र चित्रण है। तो दोस्तों, मैं बता दूं कि इन्होंने यह समर्पित की है प्रिंसिपल को। इन्होंने लिखा है कि उन कृपालु प्रिंसिपलों को जिन्होंने मुझे कॉलेज से बाहर निकल जाने का रास्ता दिखाया, जिन्होंने मेरे संदर्भ में बार-बार ट्रांसफ़र की सिफारिशें की और मुझे बैडमिंटन की शटलकॉक बना डाला, जिन्होंने कुछ जिज्ञासु प्रश्न पूछने के अपराध में मुझे सस्पेंड करा दिया, जिन्होंने प्रसन्न घोषणा पूर्वक डंके की चोट पर मेरी इंटीग्रिटी डाउटफुल लिख मारी। बहुत मतलब कितना अजीब बात है ये। उसके आगे लिखते हैं कि जिन्होंने सर्विस टर्मिनेशन का लेटर थमाते ही फरमान जारी कर दिया कि अब कॉलेज में कदम रखने की ज़रूरत नहीं। इन सब मेहरबानियों के बावजूद इन्होंने लिखा है कि मैं अपनी सर्विस पूरी कर पाया। उनका हार्दिक हार्दिक अभिनंदन, उनको शत शत नमन। आगे चंद्रभानु जी लिखते हैं कि ना मैं गिरा ना मेरे हौसले गिरे, लेकिन मुझे गिराने में लोग कई बार गिरे।
व्यंग है ये दोस्तों कि सच में इन्होंने इनको समर्पित किया जिन्होंने, जिन लोगों ने इनके रास्ते में रोड़े अटकाए। अब मैं बात करती हूँ पूर्ववाक की। तो इसमें दो पूर्ववाक हैं, इन्होंने लिखा यानी आत्मकथ्य। पूर्ववाक एक में इन्होंने लिखा है कि प्रथम पूर्वार्ध का शीर्षक जो खंड था, अपने आप आप अपने को ढूंढता हूँ मैं, मेरे मन को सुहा रहा है तो इस दूसरे खंड का शीर्षक मैंने इसी के चौथे अध्याय की काव्य पंक्ति के प्रथमांश को स्वीकार कर लिया है कि अकेला दौड़ना है मेरी फितरत, मैं घोड़ा अश्वमेधी यज्ञ का हूँ। यूँ लगे हाथों में संबद्ध कवि या शायर द्वय को प्रणाम पूर्वक हाजिर नाजिर मानकर यह निवेदन करना चाहता हूँ कि ना तो आप अपने को ढूंढता हूँ मैं, मुझको मेरा पता नहीं मिलता मेरी रचना है, और ना ही अकेला दौड़ना है मेरी फितरत, मैं घोड़ा अश्वमेधी यज्ञ हूँ जैसी काव्य पंक्ति मेरे गद्यात्मक मस्तिष्क से सृजित हुई हैं। इन दोनों कवि मनीषियों को शत शत नमन। तो दोस्तों, ये जो शीर्षक लिया इन्होंने किसी कवि का ही, कि, किसी कवि की पंक्ति है। अब पूर्वाक द्वितीय में कहते हैं, इन्होंने लिखा कि मैं अंक पढ़ देती हूँ कि मैं कठोर कर्कश अश्रव्य वाणी प्रयोग की अपनी चारित्रिक कुविशेषता से जन्म से ही पीड़ित परिचित हूँ। इस दोषारोपण को नत शिर स्वीकार करता हूँ। उसी के परिमार्जन के लिए मनसा वाचा कर्मणा प्रस्तुत होकर पूरी पांडुलिपि के दोनों खंडों का पुनः पारायण कर रहा हूँ। उसके बाद प्रेस दर्शन। तो दोस्तों, ये इन्होंने लिखा है चंद्रभानु जी ने, कितना स्पष्ट लिखा है, बेबाक लिखा है इन्होंने। समीक्षा की बात करती हूँ तो दैनंदिनी शैली में लिखी यह पुस्तक द्वितीय खंड में तेरह अध्याय हैं। भाषा परिष्कृत परिमार्जित है, व्यंग्यात्मक शैली है, अलग शैली है इनकी। सच कहूँगा, सच के सिवा कुछ ना कहूँगा, मैं कलम की कसम खाकर कहता हूँ, मुझे तो ऐसा भाव दिखाई दिया इसमें। और इसमें दिनांक है, दैनंदिनी के क्रमांक हैं, और तेईस चार नब्बे पृष्ठ आठ हजार दो सौ ग्यारह ये तो दिनांक है, और दैनंदिनी संख्या छब्बीस से इन्होंने शुरुआत की है इसमें। और उसके बाद है पृष्ठ, उसके बाद 24 नवंबर 2018 शनिवार, पृष्ठ अड़तीस हजार तीन सौ इक्यासी, दैनंदिनी संख्या पचपन, ये आखिरी हैं। यानी कुल मिलाकर देखें तो दैनंदिनी 26 से दैनंदिनी 55 तक जो सामग्री इन्होंने लिखी उसी को समेटा है। तेईस चार नब्बे से चौबीस ग्यारह दो हज़ार अठारह तक अट्ठाईस वर्ष बहुत मेहनत की है इन्होंने।
और अब बात करते हैं कि प्रथम खंड की इसमें हम अध्यापक, हम प्रोफेसर, हम शिक्षकगण, इसके दो भाग किए हैं। इसमें इन्होंने तैनाती स्थल के बारे में बताया, हिसार, महेंद्रगढ़, भिवानी, तिगांव, होडल, फरीदाबाद, नारनौल। और द्वितीय खंड परिवार के शिक्षक, परिवार से बाहर प्रभावित करने वाले अध्यापकगण, उनके बारे में लिखा है। इसमें राज्य कवि श्री उदय भानु हंस जी का वर्णन है, श्रीमती राजकर्णी अरोड़ा का बारे में लिखा है, डॉक्टर मुक्ता मदान, क्योंकि इनको मैं जानती हूँ इसलिए मुझ मैं इनके बारे में बात कर रही हूँ। और इनके शिक्षक परिवार हैं, बहन श्रीमती शकुंतला विरमानी, बहन श्रीमती संतोष खुराना, जीजा श्री देवकी नंदन खुराना, साले सल्यास उनकी पुत्री। इनके चरित्र के बारे में बताया, इनके इनके अच्छे सद्गुणों के बारे में बताया इन्होंने। पुत्र डॉक्टर विकास दिव्य कीर्ति, बहू डॉक्टर सुषमा नागपाल प्रियदर्शी, इन सब के गुणों के बारे में बताया। और इन्होंने लगभग पचास अध्यापकों, साहित्यकार बंधुओं का चरित्र चित्रण किया है। शब्द चित्र हैं इसमें, किसी को झूठों के सरताज भी कहा है, नकारा अध्यापक भी कहा है, स्वच्छंद भी कहा है, विशेषणों से ऐसे विभूषित किया है। और कई अध्यापकों के तो जीवन मृत्यु, आत्महत्या के भी वर्णन किए हैं। और आचार्य बलदेव राज शांत और फरीदाबाद के अन्य साहित्यकारों के बारे में राय भी लिखी है। और कौन अध्यापक ड्यूटी के प्रति समर्पित है और कौन नहीं, ये सब लिखा है। परिवारेतर साहित्यकार, शिक्षक और डॉक्टर जय भगवान गोयल, डॉक्टर जयनाथ नलिन, डॉक्टर नंदलाल मेहता वागीश, इन सब का जिक्र है। फरीदाबाद के कुछ साहित्यकारों के लेखन की प्रशंसा की है, लेकिन हाँ, मेरे समेत कुछ साहित्यकारों के लेखन की आलोचना भी की है। और मुझे ऐसा लगता है कि हमें आलोचना को भी सहज लेना चाहिए। 2000 वर्ष 2009 में इन्होंने लिखा था कि भाई मेरे बारे में लिखा कि मेरी जो लेखनी है वो इतना पैनी नहीं है और पता नहीं भविष्य में मेरा, मेरे लेखन को हृदय में स्थान नहीं मिलेगा लोगों के, पाठकों के। लेकिन दोस्तों, मेरा वादा है कि मेरा जो ये कर्म है लेखन कार्य जारी रहेगा। हाँ, भविष्य की बात मैं नहीं करती क्योंकि मैं तो सफ़र का मज़ा ले रही हूँ, मंजिल मिले ना मिले, बिना फल की कामना किए मेरी जो कलम है अनवरत जारी रहेगी, ये मेरा वादा है आप लोगों से भी। मैं तो प्रयास कर सकती हूँ बस। और एक मुझे बड़ा अच्छा लगा, एक इन्होंने संयोग देखिए कि एक इन्होंने लिखा है कि मामा जेतली के स्कूल में ये पढ़ाने आए थे, शायद मेरे जन्म से पहले, एक दो वर्ष पहले, सोनीपत में। तो मैंने इनसे बात की कि मेरा जो मायका है और उसी गली में चार घर छोड़ के, इन्हें पता नहीं और मुझे भी नहीं पता था कि उस मामा का जो स्कूल था, मैं भी जाती थी क्योंकि जो मामा जी थे उनकी भतीजियों से मैं ट्यूशन लेती थी, कमलेश और ममता दीदी, इनसे मैंने कुछ साल ट्यूशन ली है, दो चार साल। तो एक गजब इत्तेफाक है, मतलब वो उम्र के चौबीस बरस में उसी गली में खेल कूद कर बड़ी हुई, जिस गली में मेरे जन्म से पूर्व ये पढ़ाने आए थे कुछ महीने। ये सब इत्तेफाक है।
और इन्होंने ये भी बताया कि कुछ अध्यापक अपनी जाति छिपाते थे, कुछ परिवार के बारे में छिपाते थे, शिक्षा तो छिपा नहीं सकते। जैसे आजकल लोग छिपाते हैं अपनी डिग्रियों को और नकली डिग्रियों का सहारा लेते हैं, खास करके पीएचडी। चंद्रभानु जी ने भी लिखा कि इन्होंने पीएचडी के लिए कोशिश की थी, लेकिन नहीं मिली, कोई बात नहीं। तो ये प्रोफेसर हैं और प्रोफेसर तो इन्होंने पढ़ाया, खूब अच्छे से पढ़ाया। लेकिन बस वही संयोग की बात है, समय की बात है कि सस्पेंड हुए, टर्मिनेट होने के भी चांसेस थे, इनकी एसीआर ख़राब हुई और बहुत कुछ हुआ इनके साथ। फिर भी इन्होंने हिम्मत नहीं हारी, जीना इन्होंने, जिजीविषा इनकी इनकी गजब है। और पृष्ठ छियासठ पर तीन मार्च 2000 को एक कॉलेज में एमए के छात्रों का विदाई समारोह था। जागृति शर्मा का एक टाइटल इनको मिला, दो टाइटल मिले थे बड़े बड़े। इसकी दो पंक्तियाँ मैं आपको बताती हूँ कि सूर्य सा तेज है मुख पर आपकी आभा निराली है, आदर्श व्यक्तित्व के स्वामी आपकी हर बात निराली है। मैं भी इससे इत्तेफाक रखती हूँ चंद्रभानु जी के बारे में। भिवानी राजकीय शिक्षण महाविद्यालय से ये सस्पेंड होकर तिगांव गए। तैतीस पैंतीस वर्ष का कार्यकाल, बहुत उतार चढ़ाव देखा इन्होंने अपने जीवन में और ये लीक से हटकर चलते रहे। सेवानिवृत्ति के बाद इन्होंने न्यामती पत्रिका की शुरुआत की। घाटा हुआ, लोगों ने सहयोग नहीं दिया, लेकिन ये डटे रहे, हटे नहीं। और अब तो ये स्थापित पत्रिका है और ये स्थापित संपादक हैं, साहित्यकार हैं। और कांता जी का इनको बहुत सहयोग मिला साहित्य प्रकाशन में। एक इन्होंने साहित्य साक्षात्कार लिया था अनीता सुनेजा, वो मेरी मित्र हैं अभी भी, उनसे ये बहुत प्रभावित हुए। बस संक्षेप में कहूँ तो खरी खरी सुनाई इन्होंने लोगों को और अपने आप को भी खूब सुनाई इन्होंने खरी खरी। तो आजकल ये आत्मकथा लिखने में व्यस्त हैं, तो देखते हैं। और कुछ लोग जो पढ़ेंगे तो शायद रो ही पढ़ेंगे वो, क्योंकि इन्होंने उनके बारे में बहुत कुछ खुला खुला लिखा है। एक दो मैं पढ़ना चाहूँगी कि इन्होंने लिखा है कि आर्थिक, पारिवारिक यानी सामाजिक मोर्चों पर एकदम असफल घोषित किया जा चुका हूँ। किसी संस्था विशेष से आज तक किसी स्तर पर कोई जुड़ाव नहीं रहा। संभवतः कोई संस्था मुझे अपने साथ लेना या रखना भी ना चाहे। तो दोस्तों, लेकिन आज देखिए ना, मुझे लगता है हर कोई इन्हें जानता है। न्यामती पत्रिका के माध्यम से इन्हें सब कोई जानते हैं। और आखिरी में इन्होंने लिखा है कि यद्यपि न्यामती पत्रिका आजीवन कर्तव्य कर्म है, यद्यपि उत्तरोत्तर साहित्य सृजन भी निरंतरता के गुण से विभूषित साधना मानी जानी चाहिए, तथापि अमृत महोत्सवीय अकेला दौड़ना है मेरी फितरत के संदर्भ में यहाँ आकर अल्प या पूर्ण विराम ले लेना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आप जीवन को जानना चाहते हैं तो पढ़िए इन्हें, आपको बहुत कुछ पढ़ने को, जानने को मिलेगा।
तो धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली कड़ी के साथ। तब तक मुझे आज्ञा दें। शुक्रिया, धन्यवाद।